जो <clears throat> डेट के बारे में हुआ है कि कब से कब तक आप यहाँ फॉर्म भर सकते हो। 18 से 36 साल तो ठीक है, लेकिन फिर भी लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि मेरा ये जन्मतिथि है तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ कि नहीं, तो उसके बारे में भी स्पष्ट रूप में यहाँ पर बताया गया है कि देखो यूआर और ईडब्ल्यूएस ये 18 से 36 के बीच में भर सकते हैं, तो इसके पहले का उनका जन्म नहीं होना चाहिए। 2 जनवरी उन्नीस सौ नवासी, 1 जनवरी वालों का पत्ता कट गया है, वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ओबीसी और यहाँ पर इनको 3 साल का रिलैक्सेशन मिलता है, तो इससे 3 साल थोड़ा और पीछे चले जाओ, यानी यहाँ पर इसमें से 3 साल माइनस कर दो तो तुम्हारा आ गया 1986। एस टी, एस टी वालों को 5 साल का यहाँ रिलैक्सेशन मिलता है, इसमें से 5 साल और कम कर दो तो ये तुम्हारा मेरे भाई 2 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी हो गया, ठीक है। तो ये आप स्पष्ट रूप से बात समझ पाए यहाँ पे। और बाकी lower limit of date of birth for non later than for all community categories यहाँ पर 1/1/2007 होगा। लोअर लिमिट का मतलब इसके बाद में नहीं होना चाहिए, इसके पहले का नहीं होना चाहिए, इसके बाद का नहीं होना चाहिए, जो होगा इसके बीच का डेट अगर है तो आप फॉर्म भर पाएंगे। समझ में आ गया। उम्मीदवारों को ध्यान देना चाहिए कि इस आवेदन में भरी गई जन्मतिथि मैट्रिकुलेशन 10वीं कक्षा के प्रमाण पत्र में दर्ज जन्मतिथि के समान होना चाहिए। अक्सर लोग ये बोलते हैं कैसे नापोगे तुम हमारा डेट ऑफ बर्थ, कौन से वाले सर्टिफिकेट से, तो जो आपका 10th का सर्टिफिकेट होता है उसी के आधार पर आपकी मेजरमेंट होगी, उसी के आधार पर इसको सत्य माना जाएगा भाई। समझ गए बात को लेकर के। तो ये रिलैक्सेशन को मैंने आपको समझा दिया है किस कोटा को यहाँ कितना रिलैक्सेशन मिलता है, तो एक बार आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं भाई, देख लीजिए। ओबीसी वालों को 3 साल, एससी एसटी वालों को 5 साल, एक्स सर्विसमैन वालों को मेरे भाई 3 साल, और बाकी ये अलग अलग कोटा है, तो ये हमने पीपीटी में लगा दिया है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के बढ़िया तरीके से समझ सकते होंगे। तो यहाँ पर अगर आप मेरे से पूछेंगे कि सर ये नौकरी कैसी है, तो मैं तो बोलूँगा बहुत ही शानदार है, ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, ना इंग्लिश की आवश्यकता है ना हिंदी की आवश्यकता है। 3 विषयों का अगर आपके पास में ज्ञान है तो आप दे सकते हैं। तैयारी के लिए हमने आपको बता ही रखा है, आपको जो टीचर समझ में आता है आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, कोई हमारे तरफ से दबाव नहीं है। बाकी इसकी एक स्ट्रेटजी और गाइडेंस वीडियो भी हम लोग इसी चैनल के ऊपर में लेकर के आ जाएंगे, तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और भी जो महत्वपूर्ण नोटिफिकेशंस होंगे वो हम आपको यहीं से बताएंगे। आपके मन में कोई डाउट या कोई शंका रहती है तो आप वो भी मेरे भाई यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो फॉर्म भरिए अच्छे तरीके से, कोई गलती मत करिएगा यहाँ पर, कोई आपको सेकेंड चांस किसी को देने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बाकी हमारी तरफ से मेरे भाई ऑल द बेस्ट. कोई भी डाउट होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा। धन्यवाद।